गुरुवार मंत्र विश्णू कृपा से मिलेगी सफलता नमस्कार दोस्तो मैं राशी आज किस वीडियो में आपको बताऊंगी एक चमतकारी मंत्र जिसको कहने से ही आपकी जिन्दगी बदल जाएगी दोस्तो भृस्वतिवार का दिन जिसे वीरवार या गुरुवार भी कहा जाता है भगवान विश्णू को समर्पित है इस दिन भगवान विश्णू की पूजा करने से आपके जीवन की कई परिशानिया दूर हो जाती है इस दिन अगर आप इन मंत्रों का जाप करेंगे तो आपके जीवन में सुक्सम्रदी आएगी और आपके जीवन की परिशानियां दूर हो जाएगी दोस्तों कुनली में किसी भी घ्रह की अशुब स्थिती का दुर्प्रभाव जातकों को झेलना पड़ता है यानि कुनली में अगर कुछ भी खराब हो तो उसका असर हमारे जीव जाती है यहीं नहीं विवा और दामपत्य जीवन में भी तमाम परेशानियां आ जाती है इसके लावा वेक्तिकों शारेरिक और मांसिक रूप से भी कस्ट झेलने पड़ते हैं जिनका ब्रस्पति कमजोर होता है उन्हें गुरुवार का व्रत जरूर रखना चाहिए यदि इन मंत्रों को जरूर उप्योग करें भगवान विश्णु की किरपा चाहते हैं तो इस मंत्र का प्रयोग सरूर करें वीरवार के दिन भगवान विश्णु और देव गुरु ब्रस्पतिवार को पीले फूल अक्षत धूप दीप पीले वस्त्र तुलसी के पत्ते प्रदा और निस्टा के साथ पूजा अर्जना की जाए तो जीवन के कई कस्ट दूर हो जाते हैं इस चमतकारी मंत्र का जाव आपको सच्चे मन से 108 बार करना है सफलता सुख और स्म्रदी संपत्ति आपके जीवन में आही जाएगी भगवान विश्णु की पूजा करने से दामपत्य जीवन की समस्याओं से समधान मिलता है विवाहिक जीवन में सुख में हो जाता है पती पत्नी की नहीं बनती या इस रिष्टे में हमेशा अर्चन रहती है तो उन लोगों को ब्रस्वती की पूजा जरूर करनी चाहिए तो दोस्तों ये था वो चमतकारी मंत्र जिसका जाप करने से ही आपके जीवन की कई परिशानियां दूर हो जाती है